नमस्कार दोस्तों पात्फाइंडर में आप सभी का स्वागत है मेरा नाम है डॉक्टर महीपाल सिंग राठोड और आज इस लेक्चर में मैं आपके साथ डिसकस करूँगा 1963 में जमू कश्मीर के पुंच में हुए एक हेलिकॉप्टर क्रैश के बारे में जिसमें भारत के कई सीनियर फौज के अफसरों की जान चली गई थी दो दिन पहले हमारे Chief of Defense स्टाफ जनरल बिपन रावत जी और ग्यारा अन्यस सैन्य अफसर एक हेलिकॉप्टर हाथसे में हेलिकॉप्टर क्रैश में मारे गए थे तो मेरी तरफ से पूरे Pathfinder टीम की तरफ से सबसे पहले इन सभी को शद्धान जली जनरल बिपन रावत वस वन अफ फाइनेस्ट आर्मी जनरल्स ऑफ इंडिया और इनकी जो यह डेथ है यह हमारे Security Establishment के लिए बहुत बड़ा धक्का है लेकिन हम उमीद करते हैं कि भारत क जो हर रोज नए वीर सपूतों को जनन देती है और नए वीर आर्मी ओफिसर्स को जनन देगी और नए ओफिसर्स इनकी जगे लेंगे और जो भी इनकी जगे लेगा हम पूरी तरह से उमीद करते हैं कि वो भारत की सेना को नई उचाईयों पर लेकर जाएगा इस हादसे के हमें याद दिला दी ये आखरी बड़ा हेलिकॉप्टर क्रैश था जिसमें देश की टॉप मिलिटरी लीडर्शिप की डेथ हो गई थी 22 नवेंबर 1963 को जमू कश्मीर के पुंच जिले में एक हेलिकॉप्टर क्रैश में 6 सेना और एर फोर्स के अधिकारियों की मृत्ति हुई थी ये हादसा क्यों और कैसे हुआ और इसके अलावा अन्य हेलिकॉप्टर क्रैश कौन से हुए हैं हमारे देश में उनकी जानकारी मैं आपको इस लेक्चर में दूँगा आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहता हूँ कि अनकैडमी एप पर आप मुझे फॉलो ज़रूर करें इस ID पर क्योंकि महाँ पर मेरी एक नई स्पेशल क्लास सीरीज स्टार्ट होने वाली है जो कम्प्लीटली फ्री है पॉलिटी MCQ उसको हम शुरू करेंगे मेरे लेक्चर्स के अपडेट्स और नोटिफिकेशन प्राप्ट करने के लिए आप मेरे टेलिग्राम चैनल को या पाथफाइंडर टेलिग्राम चैनल को नहां से डाउनलोड कर पाएंगे आज यानि की 10 डिसमबर को अनकैडमी के 6 साल पूरे होने के उपलक्ष में एक स्पेशल ओफर है जिसमें कोई भी सब्सक्रिप्शन लेने पर आपको 6 मन्त की एक्स्ट्रा वैलिटी मिलेगी इस वैलेट फॉर याद रखिए अगर आप मह अफिसर कमांडिंग इन चीफ लेटनेट जनरल दौलत सिंग शामिल है यानि कि भारत देश की जो पूरी पश्चिमी कमांड को अफिसर जो लीड कर रहे थे उनकी यहां डेत हो जाती है पश्चिमी कमांड यानि कि जो पाकिस्तान का बॉर्डर है वो अली सीमा हमारी उसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी इनके अंडर में आती है दूसरे थे 15 कोर के जी ओसी लेटनेट जनरल बिकरम सिंग 15 कोर सेना का वो अंग है जो जमू कश्मीर में तैनात रहता है 1948 से यानि कि बिलकुल शुरुआत से 15 कोर जमू कश्मीर में पूरा सुरक्षा का जिम्मा संभाल हुए है तो आज भी जो पूरा कश्मीर वैली है उसको 15 कोर हैंडल करती है I mean the security of कश्मीर वैली इस अंडर 15 कोर तो यह एक तरह से जम्मू कश्मीर में आर्मी के लीडर है ठीक है यह पश्यमी कमान के लीडर है तीसरे थे Air Vice Marshal E.W. Pinto जो पश्यमी कमांड एरफोर्स की पश अंतर भारत की रक्षा करता है यानि कि अगेन पूरा पाकिस्तान बॉर्डर नॉर्दर इंडिया में जो चाइना का बॉर्डर है उस सभी में जो एर स्पेस है उसको गार्ड करने का जिम्मा वेस्टन कमान के पास है और उस समय एर वाइस मार्शल सेकेंड हाइस्ट पुजिशन हुआ करती थी इंडियान एर फोर्स में तो ये भी सेकेंड रैंक के ओफिसर थे यानि कि जो टॉप मूस्ट रैंक होती है एर मार्शल उस समय टॉप रैंक होती थी जो जनरल ऑफिसर कमान इंडिविजन के थे उसके बाद ब्रिगेडियर स.र. अबरोई कमानडर 93 इंफेंट्री ब्रिगेड और फ्लाइट लेटनेंड SS. सोडी जो इस हेलिकॉप्टर को फ्लाइ कर रहे थे तो ये सभी लोग जो हेलिकॉप्टर में मौजूद थे इन सभी क मृत्य हो गई इस क्रैश के बाद और ये सभी अपने आप में फेमस ऑफिसर्स थे देवर हीरोज ऑफ अर्लियर वार्स लाइक 1962 वार 1947 वार तो इनके बारे में मैं आगे भी आपको बताऊंगा फिलाल के लिए ये देखते हैं कि ये सभी एक साथ ट्रेवल कर क्यू रहे थे तो देखे पुंच जिला भारत के जमू कश्मीर में स्थित है और पुंच बिलकुल LOC के निकट है तो अगर हम लाइन ओफ कंट्रोल को देखेंगे तो पुंच शहर उसके काफी नजदीक में है और ये पुंच शहर पुंच नदी के किनारे है अब इसी नदी की एक बना हुआ था जिससे बिजली भी यहाँ पर पुंच शहर को मिलती थी तो पाकिस्तान ने LOC की तरफ से यहाँ पर फाइरिंग करते हुए और बंबारी करते हुए उसको डिस्ट्रॉय कर दिया था तो 1963 के दोरान इस बेतर नला क्या जो हेड़ वर्क्स है हेड़ वर्क्स का बलकि आर्मी के point of view से भी बहुत important था यहाँ से बिजली और पानी मिला करता था पुंच में जो इंडियन आमी तैनात थी उसके लिए यह बहुत ही critical headworks था तो इसी को देखने के लिए इसका निरिक्षन करने के लिए हेलिकॉप्टर से यह सभी अधिकारी जा रहे थे senior officers दि यह accident हो जाता है जिस helicopter में accident हुआ था वो एक allute helicopter था French suit aviation एक company हुआ करती थी वो यह बनाती थी भारत में इसे चीता के नाम से जाना जाता है HAL इसे बनाती है HAL चीता helicopter तो यह allute helicopter यही वाला model था उसका थोड़ा सा यह नया model है उस समय पुराना version उसका होता था तो वो वाला helicopter fly कर रहा था काफी common helicopter है दुनिया भर की कई Air Force, Armies, Navies इसे इसे इस्तिमाल करती थी 1960s, 70s और 80s में यह बहुत popular helicopter हुआ करता था accident का कारण कुछ महीने बाद पता चला था जब जांच समीती बिठाई गई और जांच समीती ने अपनी report में यह बताया कि नदी के उपर कुछ तार थे, टेलिग्राफ और टेलिफोन के wires थे, उन wires में यह helicopter उलज गया और crash कर गया तो उस समय देश भर के लिए यह एक बहुत बड़ा जटका था, आप हालात समझिए 1962 की लड़ाई में भारत चाइना से हारा था, देश में उस वक जो सेना का मनोबल है वो इतना अच्छा नहीं था और ऐसे में एक साल बाद ही देश की टॉप military leadership, वो भी खास करके उत्तर भारत western borders को command करने वाले top military generals की जब death हो जाती है helicopter crash में, तो देश के लिए बहुत बड़ा धक्का था उस समय, पार्लिमेंट तब भी session में थी, अभी की तरह winter session चल रहा था, देश के रक्षा मंत्री थे Y.B. चवान उन्होंने देश को इसके बारे में जानकारी दी और ये भी बताया कि वहाँ पर उस समय दो helicopter थे, तो अगर ये officers चाते तो शायद दो helicopter में जा सकते थे, लेकिन बाद में जाच हुई तब पता चला कि जहाँ पर उन्हें जाना था और land करना था, वहाँ पर ये क अब जिस दिन ये क्रैश हुआ था, उसी दिन, same day, America के राष्ट्रपती John F. Kennedy की भी हत्या हुई थी, 22 November 1963, Kennedy was assassinated, तो दुनिया भर के अख़बारों में किवल इसी को स्थान मिला था, भारत के top military generals की death के वल, भारत के अकबारों में एक side news बनकर रह गई थी, आप देख सकते हैं, ये उस समय का Times of India अकबार का front page है, President Kennedy assassinated, तो definitely, यहाँ पर news जरूर है, इसकी five top military men killed in helicopter crash, लेकिन, आप देखें कि ये एक तरह से अफसोच जनगी था, कि जादा coverage, of course, US के President के हत्या अब एक बहुत बड़ी घटना थी, तो इसे जादा coverage मिला था, तो हो सकता है कि आप लोगों ने भी कभी इस crash के बारे में ना सुना हो, in fact मैंने भी कल तक इसके बारे में कभी नहीं सुना था, कल जब इसके बारे में news आई, तब मैंने भी पढ़ा इसके बारे में, और पर भी एक साथ travel नहीं करते हैं, मार्च 1953 में भी पहले एक crash हुआ था इस प्रकार का, और उसमें भी कुछ senior officers की death हुई थी, इतने senior नहीं थे, तो उस समय भी एक unwritten सा rule pass कर दिया गया था, कि एक साथ military leaders travel नहीं करेंगे, हाला कि उसे इतना strictly enforced नहीं किया गया, क्यूंकि army को प पढ़ सकता है, तो इसलिए ये rules इतने strictly enforced नहीं किये गए, लेकिन जब ये वाला crash हुआ था, 1963 वाला, उसके बाद से protocol में officially बदलाव लाया गया, और इन rules को बहुत ही strictly enforced किया गया, और आज के समय में कोई भी senior army generals एक साथ travel नहीं करते, in fact अभी भी आप देखेंगे, CDS, Bipen, रावत जो हैं, इनके साथ, एक brigadier, ऐसा नहीं है कि दो या तीन left net general इनके साथ travel कर रहे थे, तो आज के समय ऐसा कभी नहीं होगा कि पश्यमी और पूरवी command के GOC एक साथ travel कर रहे हैं, चाहे वो helicopter हो, car हो, train, bus, किसी में भी नहीं करते, ठीक है, और ये protocol, जारतर दुनिया की सरकारें अपने top leaders के लिए भी follow करती हैं, तो कभी भी अमेरिका में जैसे president और vice president एक साथ travel नहीं करते, भारत में भी कुछ इस तरह के protocol हैं, कि हमारे भी राश्टरपती, प्रधान मंत्री ये सब एक साथ travel नहीं करेंगे, इनके transport हमेशा अलग रखे जाते हैं, और पुलवा लागे हैं, कहां पर रुख सकते हैं, कितनी halt locations होंगी, किस तरह का movement होगा, तो ये बहुत सारे changes लाए गए हैं, इस helicopter crash में मारे गए, lieutenant general दौलत सिंग, western command को lead कर रहे थे, और 1962 का जो war हुआ था भारत चाइना का, उसमें इन्होंने बहुत अच्छी leadership दिखाते हुए, जो western वा नेफा वाला एरिया था, उस समय अरुनाचल प्रदेश वाला, वहाँ चाइना बहुत जादा बड़त बना लेता है, पिछले साल आपने कई जगहों का नाम सुना होगा, दौलत बेग, उल्डी, पैंगॉंग लेक, चुशूल, इन सभी जगहों पर 1962 में, इंडियन आर्मी सभी में वो शामिल रहे थे, in fact इन्हें Hero of Ladakh के टाइटल से भी सम्वानित किया गया था, यह originally पंजाब के नामा शहर से थे, लेकिन जम्मू कश्मीर के लोगों में यह इतने popular थे, कि इनका अंतिम संसकार जम्मू में किया गया, और आज भी इनके नाम के पीछे जम्मू मे Ladakh region, इसके बाद हम कुछ और aircraft या helicopter crashes के बारे में जानते हैं, जिन्नों ने Indian Army को काफी नुकसान पहुचाया, 1952 में एक Devon plane crash हुआ था लखनाओ में, लेकिन किसमत से इसमें किसी की भी मृत्यू नहीं होती है, पर यह बहुत ही खतरनाक साबित होता अगर किसी की मृत्यू हो इस plane में शामिल थे, और भी कई सारे senior officers यहाँ पर थे, 14 November 1997 को अरुनाचल प्रदेश के तवांग district के लुंगार सेक्टर में, एक helicopter crash हुआ, जिसमें हमारे Union Minister of State for Defense, NVN SOMU, जो की तमिलनाडू के एक politician थे, इनकी और तीन senior officers की death होती है, एक major general भी इनमें शामिल थे, तो भारत क junior defense minister, एक helicopter crash में, तवांग में, मारे गए थे, 1997 में, जब ये plane crash हुआ था, उस समय ये 4000 मीटर से भी जादा की उचाई पर था, which is a very difficult terrain, 1993 में, भुटान में, एक Mi 8 helicopter crash हुआ, जिसमें, eastern army commander, left net general, जमील महमूद की death हो गई, इनके लावा, 7 और Indian army officers और जवान, यहाँ मारे जाते हैं, 2019 के October में, यानि की लगबग 2 साल पहले, पुंच में ही, एक Dhruv Advanced Light helicopter crash हुआ, लेकिन किस्मत से, इस बार किसी की जान नहीं गई, 9 लोग चोटिल हुए थे, और इसमें, northern army commander, left net general, रणवीर सिंग बज गए, वो भी इसमें, इंजर हुए थे, 2020 में, Indian Air Force का Mi 17 helicopter crash हुआ, तो इस तरह से हमने देखा कि भारत के Armed Forces में, कई helicopter या plane crashes हुए हैं, लेकिन इतनी senior leadership, हमने किवल 2 crashes में खोई है, एक 1963 वाला ये crash, जिसकी चर्चा हमने करी, और दूसरा, CDS जनरल विपन रावत, और उनके साथ 11 अन्य सेन्य अफसर, जिस crash में अभी मारे गए हैं, ये वाला, तो ये हमें बताता है कि हमें हमेशा इतियास से सबक लेना चाहिए, और हमने लिया भी, अब senior commander से एक साथ travel नहीं करते हैं, तो हम उमीद करते हैं कि भविश्य में इस तरह की घटनाय कभी भी ना हो, इसी के साथ ये lecture में आज आप समाप्त करता हूँ, और आपको बताना च का फाइदा क्या है, कि आप unacademy plus course को जॉइन कर सकते हैं, तो यहाँ पर आपको देश के best educators live पढ़ाएंगे, plus और iconic दो प्रकार के subscription models है, iconic में आपको personal mentorship भी मिलती है, ये एक additional benefit है, इन सभी courses में आपको 10% discount मिलता है, अगर आप महिपाल code का इस्तमाल करते हैं, तो optional के courses भी available ह EMI पर आप इन courses को avail कर सकते हैं, EMI कैसे avail करना है, description में आपको बता चल जाएगा, link दे रखा है, first link, google form, उस पर click कीजिए, साल के अंत में courses की price को बढ़ाया जाता है, last week, 9 December को last week, price थोड़ा सा बढ़ा है, 16th को 3000 रुपीज का और high का रहा है, तो इससे पहले ही आप subscription को avail कर सक plus subscription लेने के बाद आप मेरा ongoing concepts of quality NCRT course को भी join कर सकते हैं, और इसमें मैं 11th class की जो NCRTs है, उनको काफी detail में समझा रहा हूँ, chapter by chapter हम पूरा cover कर रहे हैं, इससे आपका quality का बहुत अच्छा base तयार होगा, 15 December से नए batches start हो रहे हैं, हर Wednesday को नए batch बनता है, इनको भी आप join कर सकते हैं, हमारी तीन free test series हैं, इनको आप जरूर avail कीजिए, महिपाल code इस्तमाल करके आप कोई भी free test series class देख सकते हैं, anacademy app पर, एक iconic subscription students के लिए live mentoring platform हमने चालू किया है, इसका भी फायदा उठाईए, thank you very much for watching this, have a great day.